Hey guys welcome to my new blog. तो आज का ब्लॉग भी बहुत ही खास होने वाला है तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आज बहुत दिनों बाद ब्लॉग आ रहा है क्योंकि मेरा तबीयत ठीक नहीं था, वही सर्दी खांसी हो चुका है तो एडिटिंग वगैरह ठीक से हो नहीं पाया है। वैसे मैं आज का जो वीडियो आप लोग ने टाइटल और थंबनेल देख के समझ गया होगा कि 26 जनवरी का वीडियो मैं आज डाल रहा हूँ। तो उस दिन गए थे घूमने के लिए, थोड़ा सा गए थे घूमने, उसके बाद तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, इसीलिए कुछ भी वीडियो वगैरह नहीं आया। तो आज वही वीडियो मैं आप लोग को दिखाऊंगा। छोटा सा ही वीडियो है, ज़्यादा कुछ है नहीं उस वीडियो में। तो मॉल ऐसे ही गए थे, तो मॉल आप लोग को दिखाएंगे कि कैसा है। और ब्लॉग नहीं आया क्योंकि वही तबीयत ख़राब था, तो इसीलिए ब्लॉग नहीं आ रहा था। वैसे आगे मैं बहुत अच्छा अच्छा ब्लॉग लाने वाला हूँ, तो इसी तरह चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। आगे बहुत कुछ प्लान है, तो धीरे धीरे करके सब कुछ आएगा। तो सॉरी वीडियो जो नहीं आ पाया इसके लिए, मैं ट्राई कर रहा हूँ कि डेली वीडियो डालूँ पर नहीं हो पा रहा है, थोड़ा सा इधर उधर हो जा रहा है, तो ट्राई करते रहेंगे। तो आप लोग ने अगर मेरा पिछला सारा ब्लॉग नहीं देखा है तो पहले जाके मेरा पिछला सारा ब्लॉग देखे। तो आज एक छोटा सा ही ब्लॉग होने वाला है, ज़्यादा कुछ उसमें रहेगा नहीं। तो अभी थोड़ा सा आप लोग भी सपोर्ट करिएगा, उसके बाद आगे बहुत अच्छा अच्छा ब्लॉग आने वाला है, तो इसी तरह मेरे ब्लॉग को देखते रहिए। और आगे आप लोग को मैंने पहले भी बोला है कि बहुत सारा ब्लॉग आने वाला है, तो आप लोग बने रहिएगा। तो चलिए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं मॉल गया था तो वो आप लोग को दिखाता हूँ। तो अब ये वीडियो मैंने पहले ही शूट किया था और ये इंट्रो मैं बाद में शूट कर रहा हूँ क्योंकि उस दिन मैंने इंट्रो शूट नहीं किया था। उस दिन तबीयत ख़राब था हल्का हल्का, उसके बाद और ज़्यादा बिगड़ गया, तो इसलिए मैंने शूट नहीं किया। तो आज मैं कर रहा हूँ, तो आप लोग वो वीडियो एंजॉय करिए। मॉल गए थे, मॉल आप लोग को दिखाएंगे और मैं अपना स्कूल भी दिखाऊंगा कि मैंने कहाँ से अपना टेन कंप्लीट किया है। तो वो सारा चीज़ आप लोग को उस ब्लॉग में देखने को मिलेगा। तो चलिए अब ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आज ट्वेंटी सिक्स जनवरी है, तो ये रहा रानीगंज डेवलपमेंट ब्लॉक का झांकी जो कि पोलो ग्राउंड से आ रहा है। तो मैं अब जा रहा हूँ मॉल, तो मॉल पहुँचते हैं फिर आप लोग से मिलते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं मॉल पहुँच चुका हूँ, Sentrum mall. तो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये, बाहर से बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अभी सुबह का ही टाइम है, ज़्यादा भीड़ वगैरह भी मिलेगा नहीं, तो मैं आया हूँ। तो ये देख सकते हैं कि ट्वेंटी सिक्स जनवरी के लिए स्पेशल ये सब चीज़ तैयार हुआ है। तो मॉल काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो चलिए अब अंदर देखते हैं कि अंदर में कैसा डेकोरेशन किया गया है ट्वेंटी सिक्स जनवरी के थीम पे। तो आप लोग को भी दिखाते हैं वो सारा चीज़। वैसे आप लोग बताइएगा कि कौन-कौन ये वाला मॉल विज़िट किए हैं कमेंट में। तो चलिए अब अंदर जाते हैं, तब आप लोग को पूरा अच्छा से मॉल का अंदर का व्यू दिखाते हैं। तो मैं फर्स्ट फ्लोर पे आ चुका हूँ, तो देख सकते हैं आप लोग कि मॉल कितना अच्छा सुंदर लग रहा है, डेकोरेट किया गया है ट्वेंटी सिक्स जनवरी के थीम पे। तो मैं जूडियो के पास हूँ, तो आप लोग को जूडियो का ब्लॉग भी देखने को मिलेगा इसके बाद वाले ब्लॉग में। तो मॉल में अभी भीड़ भाड़ उतना नहीं है, हल्का फुल्का है। तो मॉल ठीक ही ठाक सजा हुआ है, अच्छा लग रहा है देखने में। तो आप लोग बताइएगा कि ये देखने में कैसा लग रहा है। तो मैंने आप लोग को ऑलरेडी ये मॉल का पूरा ओवरव्यू बताया है और दिखाया भी है कि किस फ्लोर में क्या-क्या है। तो आज मैं वो सब आप लोग को नहीं दिखाऊंगा, मैं आप लोग को जस्ट डेकोरेशन इसका दिखाऊंगा और यही सब है। तो आज बहुत नॉर्मल सा ब्लॉग होने वाला है, तो आप लोग देखिएगा ज़रूर, क्योंकि आज वैसा कुछ खास ब्लॉग होने वाला है नहीं। तो मेरा तबीयत जो है उतना सही है नहीं, तो वैसा कुछ होने वाला नहीं है आज का ब्लॉग में। तो हल्का फुल्का मैं आया था तो सोचा कि आप लोग को थोड़ा सा दिखा दे, तो आप लोग को ये कैसा लगा तो आप लोग बताइएगा। तो ये रहा पूरा ओवरव्यू मॉल का। तो चलिए अब जब नीचे जाएंगे तब आप लोग से मिलते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि मैं ग्राउंड फ्लोर पे आ चुका हूँ। तो ये जो टर्किश आइसक्रीम है ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा बैलून से सजा हुआ था और मॉल तो काफ़ी अच्छा लग ही रहा है। तो आप लोग देखिए कैसा लग रहा है मॉल। तो अभी उतना भीड़ भाड़ नहीं, क्योंकि अभी जस्ट सुबह सुबह है, तो अभी लोग आ ही रहे हैं। शाम तक यहाँ काफ़ी भीड़ हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये सब भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये सब मैंने आप लोग को ऑलरेडी दिखाया, फिर भी सोचा कि आप लोग ये सब कुछ दिखा दे। तो ये अब हम लोग मॉल के बाहर आ चुके हैं। तो जूडियो का ब्लॉग आप लोग को अगले ब्लॉग में देखने को मिलेगा, उसमें हम लोगों ने कुछ कुछ शॉपिंग किया है। तो ये रहा मेरा D A V public school. इस स्कूल में मैंने वन से लेकर टेन तक पढ़ाई किया है, जो कि हम जस्ट Sentrum mall के बगल में ही है। तो ये है मेरा स्कूल, जहाँ से बहुत सारा यादें जुड़ा हुआ है। तो मॉल वगैरह से तो आ चुके हैं, तो देखते हैं मम्मी ने आज खाने में क्या बनाया है। तो चलिए अब जब आप खाते हैं तब आप लोग से मिलते हैं। तो आज छब्बीस जनवरी के मौके पे मम्मी ने काफ़ी स्पेशल खाना बनाया। वैसे मैं मम्मी डेली अच्छा ही खाना बनाती है, पर आज कुछ स्पेशल बनाया। तो आज रायता है, चना दाल है, रोटी है और पुलाव है और बैंगन का कलौंजी, या बहुत लोग उसे कलिया भी बोलते हैं, या और क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में बताइएगा। और प्याज तो है ही। तो ये खाना देखने में काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। तो आप लोग बताइएगा कि ये देखने में कैसा लग रहा है, और स्वाभाविक सी बात है कि खाने में भी अच्छा होगा। तो ये जो रायता है, ये जो खीरा और गाजर का, ये मेरा फेवरेट रायता है, जो बहुत मज़ा आता है विंटर विंटर में खाने में। तो खाना तो था बहुत ही टेस्टी, खा के बहुत ही मज़ा आया। तो अब तबीयत थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, तो चलिए थोड़ा आराम करते हैं, उसके बाद फिर आप लोग से मिलते हैं।
तो आज इवनिंग में मम्मी ने वेज चाउमीन बनाया था। तो ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है और खाने में भी अच्छा लग रहा है क्योंकि मैंने इसे थोड़ा सा टेस्ट किया था। तो ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। मम्मी ने बहुत ही बेहतरीन चाउमीन बनाया है। तो आप लोग बताइएगा कि कमेंट में कि ये देखने में कैसा लग रहा है। वैसे खाने में तो बहुत ही टेस्टी और देखने में बहुत ही बेहतरीन लग रहा है। तो आप लोग बताइएगा कि किस किस का चाउमीन फेवरेट है। मुझे तो चाइनीज़ फ़ूड सारा ही अच्छा लगता है। बेसिकली इंडो चाइनीज़ फ़ूड मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। तो होप करते हैं आज का ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगा होगा। वैसे आज का ब्लॉग कुछ था ही नहीं, लेकिन तब भी थोड़ा सा आप लोग भी कोऑपरेट करिएगा, इसे एंजॉय करिएगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और अगर मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ, आगे बहुत बेहतरीन बेहतरीन ब्लॉग आ रहा है तो थोड़ा सब्र रखिए क्योंकि सब्र का फल मीठा होता है। तो इस तरह इसी तरह मेरे ब्लॉग को देखते रहिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा पिछला सारा ब्लॉग नहीं देखा है तो जाके पहले पिछला सारा ब्लॉग देखे, उसके बाद इसी तरह सपोर्ट करते रहे और मेरे शॉर्ट्स वगैरह को भी इंजॉय करिए। मैं वहाँ पे मिनी ब्लॉग वगैरह भी डालता हूँ तो सारा चीज़ आप लोग को देखा करिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही था, तब तक के लिए बाय बाय। और कल बहुत बेहतरीन जूडियो का ब्लॉग आने वाला है, उसके बाद और भी कुछ कुछ ब्लॉग आएगा, उसके बाद एक ट्रिप भी आने वाला है। तो एक ट्रिप का प्लान चल रहा है, वो हुआ तो वहाँ जाएंगे तो उसका एक से एक ब्लॉग आएगा, तो चैनल पे बने रहिएगा, इसी तरह सपोर्ट करते रहिएगा। तो चलिए आज के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।